हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Competition Crackers में। और आज इस वीडियो में दोस्तों हम कवर करने वाले हैं Lucent Geography का, ठीक है। आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं Lucent Geography का लेक्चर नंबर 32। अगर पिछले लेक्चर्स आपने नहीं देखे हैं तो आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं, या एंड स्क्रीन आता है जो वीडियो के लास्ट में, उसमें भी आप क्लिक करके पूरी की पूरी प्लेलिस्ट तक पहुंच सकते हैं, जिसमें आपको 1 से 32 तक के सारे के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे, ठीक है। फिलहाल थर्टी फर्स्ट लेक्चर यानी कि जो इससे पिछला लेक्चर था उसमें दोस्तों हमने पढ़ा था about the forest and the type of forest. उसके बाद हमने पास्चर्स एंड ग्रा एंड ग्रासलैंड्स ये सारे के सारे कवर कर दिए थे। नहीं देखिए तो उस वीडियो को देखो और उसके बाद यहाँ पर आओ, because in this video we are going to talk about the landforms created by the action of river. पहले इनिशियली हमने सिर्फ लैंडफॉर्म्स पढ़े थे, various landforms present on earth, जिसमें कि हमने माउंटेन्स देखा था, हमने प्लेन्स देखा था, प्लेट्यूज देखा था, उसके बाद फॉरेस्ट देखे थे, पास्चर्स और ग्रीनलैंड देखे थे। अब हम ऐसे लैंडफॉर्म्स की बात करने वाले हैं जो किससे बनी होती हैं दोस्तों, रिवर्स के कारण। हम जो नदियाँ होती हैं वो जो लैंडफॉर्म को क्रिएट करती हैं उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। अब नदियों की बात करें दोस्तों तो नदियों का उद्गम स्थल क्या होता है, हिल्स से होता है। इस तरीके से बहुत सारे हिल्स होते हैं, पहाड़ होते हैं, इनमें से जो सो क्या होती है, नदी जो है वो निकलती है, ठीक है। ग्लेशियर्स से बेसिकली ग्लेशियर में जो स्नो होती है, जब वो स्नो जो है मेल्ट करती है तो उसके बाद जो है क्या होता है, उसके बाद रिवर्स जो है वो निकलती हैं। इस तरीके के जो माउंटेन्स होंगे, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट माउंटेन्स होंगे, ग्लेशियर्स होंगे, उसमें से जो है रिवर ओरिजिनेट होगी, निकलेगी। तो दोस्तों जब वो माउंटेन्स से निकलती है तो माउंटेन्स में क्या होते हैं, रॉक्स होते हैं। और रॉक्स की वैरायटी आपने पढ़ी, हमने डिफरेंट टाइप ऑफ रॉक्स को भी डिस्कस किया था, ठीक है। तो कुछ ऐसे रॉक्स होते हैं दोस्तों जो कि सॉफ्ट नेचर के होते हैं, जिनको कि हम सॉफ्ट रॉक्स कहते हैं, और कुछ ऐसे रॉक्स होते हैं जो बहुत ही हार्ड होते हैं, जो आसानी से ब्रेक नहीं होते हैं, उनको हम हार्ड रॉक्स कहते हैं। अब पहाड़ों में दोनों तरफ के रॉक्स पाए जाएंगे, सॉफ्ट रॉक भी और हार्ड रॉक भी। तो जो नदियाँ होंगी वो बहुत ही ज़्यादा वेलोसिटी से आएंगी, क्योंकि जब नदियाँ नीचे आएंगी ना, पहाड़ों से जब नीचे आएंगी नदी, तो जो नदी की वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, कम होगी या ज़्यादा होगी, बहुत ज़्यादा वेलोसिटी से इस तरीके से नीचे को आएंगे। क्यों? क्योंकि पहाड़ किस तरीके से होते हैं, इस तरीके से होते हैं दोस्तों। तो ढलान होती है पहाड़ों में, क्या होता है, स्लोप्स होता है, स्टीप्स होते हैं। तो उसके कारण जो है नदियाँ नीचे की तरफ को, जब कोई भी चीज़ ऊपर से नीचे की तरफ को आएगी तो वो ज़्यादा वेलोसिटी लेके आएगी, ठीक है, क्योंकि उसमें ग्रेविटेशनल पुल भी काम कर रहा है, खुद भी नीचे की तरफ को आ रही है वो।
तो जो है वेलोसिटी उसकी बहुत ज़्यादा रहती है। तो ऐसी नदियों की भी वेलोसिटी ज़्यादा रहेगी तो उनकी पावर एनर्जी उनके पास ज़्यादा रहेगी और इसी के चलते जो सॉफ्ट रॉक्स होंगी जो कि ईजिली ब्रेक हो जाती हैं उनको वो तोड़ते हुए अपने साथ लेके आएंगे। एंड समटाइम हार्ड रॉक्स को भी जब कंटिन्यूअस एक्शन होगा ना, जैसे कोई हार्ड रॉक है, इस तरीके से कोई हार्ड रॉक है मान लो, और उसमें लगातार कोई जो रिवर है वो स्ट्राइक कर रही है, तो धीरे धीरे हार्ड रॉक भी जो है वो टूटना शुरू हो जाती है। तो इस तरीके से हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक्स दोनों को अपने साथ नदियाँ लेके हुए आएंगी। अब लेते हुए आगे की ओर को फ्लो करेंगे और कहीं ना कहीं उस जो पार्ट को लेके आई हैं वो छोटे छोटे सेडिमेंट्स को, स्टोन्स को, पेबल्स को जो पहाड़ों से तोड़ के लेके आई है उसको फाइनली एक एरिया में पहुंचेगी और वहाँ पर डिपॉजिट कर देगी, यानी कि उसको फाइनली एक जगह एकत्रित कर देगी जो भी चीज़ें लाई थी, ठीक है, वो एक नदी के बैंक में या नदी के किनारे में एकत्रित हो जाएंगे, ठीक है। जैसे over a long period of time एकत्रित होते होते यहाँ पर प्लेन्स का निर्माण वो कर देंगे, ठीक है। तो ये होता है पूरा का पूरा इसमें एक्शन। तो जो पहाड़ों को तोड़ने की जो प्रक्रिया थी नदी की, जिसमें कि नदी जो है वो पहाड़ों को ब्रेक करके हार्ड रॉक्स से सॉफ्ट रॉक्स को अपने साथ ला रही थी, उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है दोस्तों, erosion. आपने पढ़ा भी होगा, सॉइल erosion भी आपने पढ़ा होगा क्या होता है, ठीक है। और बहुत टाइप के होते हैं erosion. बेसिकली जो erosion की जो प्रोसेस होती है, it means कि कोई भी पार्ट है वो टूट के या एक अपने मतलब जैसे पूरा का पूरा हिस्सा है उसमें से बिछुड़ के, उसमें से टूट के कोई पार्ट आगे चले जाए, तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं दोस्तों, erosion कहते हैं। तो ऐसे ही जो erosion होता है वो erosion की प्रक्रिया माउंटेन्स में देखने को मिलती है। और फाइनली जब रिवर पहुंच जाती है थोड़ा आगे पर, तो वो डिपॉजिट करना, जो अपने साथ मटेरियल पेबल्स स्टोन्स लेके आई है, रॉक्स लेके आई है, उसको एक जगह इकट्ठा करना शुरू कर देगी, उसको क्या कहते हैं, Deposition. अब दोनों प्रक्रिया में कुछ ना कुछ हमें चीज़ें देखने को मिलेंगी। जब erosion होता है दोस्तों तो माउंटेन वाले रीजन्स में erosion होता है, ये तो आपको क्लियर हो गया। और जब आगे पहुंच जाएगी रिवर, रिवर की जो है दोस्तों थ्री स्टेजेस होती हैं, ठीक है। एक होती है यंग स्टेज, एक होती है यंग स्टेज, उसके बाद होती है थोड़ा उसके आगे वाली स्टेज, और फाइनली ओल्ड स्टेज हो जाती है, ठीक है। तो यंग स्टेज क्या होगी, जब नदियां जो है एकदम उफानी से, ठीक है, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था, ये दो हिंदी में जो है ये टर्म यूज किया जाता है। दैट जब इनिशियली जो नदी निकलती है उसमें उसको कहा जाता है दैट कि उसमें उसको कहा जाता है कि ये क्या है, उसकी युवा अवस्था है, जब माउंटेन्स से नीचे की ओर को बहुत ज़्यादा ढलान में गिरेगी, क्योंकि बहुत लाउड होती है, बहुत ही तेज़ होती है नदी, बहुत ही ज़्यादा वेलोसिटी से आती है, तो उसकी युवा अवस्था यानी कि यंग कंडीशन होती है। उसके बाद जब थोड़ा स्लोप्स कम हो जाते हैं या प्लेन्स में वो पहुंच जाती है, तो प्लेन्स में पहुंचने के बाद उनका उसकी स्पीड उतनी नहीं रहती है जितनी कि माउंटेन में माउंटेन में, क्योंकि स्लोप वहाँ पर होता नहीं है प्लेन एरिया में, तो बिल्कुल धीरे धीरे चलती है नदी, ठीक है। तो उस अवस्था को क्या कहते हैं, जब नदी थोड़ा कम स्पीड में चलती है माउंटेन्स के मुकाबले, यानी कि प्लेन्स में जब पहुंच के, तो उसको कहते हैं उसकी प्रौढ़ावस्था। और फाइनली जब वो समुद्र में मिलने वाली होती है तो उस अवस्था को क्या कहते हैं, वृद्धावस्था, यानी कि ओल्ड एज।
ऑफ river. तो ये चीज़ें होती हैं। अब क्योंकि सबसे ज़्यादा वेलोसिटी है माउंटेन वाले रीजन में, तो माउंटेन वाले रीजन में इसके कारण erosion होता है। Erosion के कारण क्या-क्या फॉर्मेशन होता है, तो V-shape Valley फॉर्मेशन होती है, जी ओ आर जी Gorge फॉर्मेशन होता है, उसके बाद potholes फॉर्मेशन होता है, एंड फाइनली waterfall. तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी माउंटेन वाले रीजन में। क्या क्या देखने को मिलेगा, V shaped valley, G O R G gorge आप कह सकते हैं, या Gorge आप इसको कह सकते हैं, potholes और waterfall. ये आपको कहाँ माउंटेन वाले रीजन्स में देखने को मिलेगा, जहाँ पर क्या होगा, erosion होगा। और फाइनली जहाँ पर जब ये erosion ख़त्म हो जाएगा, erosion के बाद आपको अब देखो जब प्लेन्स में भी जो नदियाँ चलती हैं ना, जैसे ये है नदी है, और प्लेन्स में भी ये नदी चल रही है, तो इसका रिवर बैंक होगा, रिवर का किनारा होता है। तो कभी कभार आपने देखा होगा कि वो रिवर बैंक को भी अपने साथ ही ले जाती है कभी कभी, जब फ्लड की कंडीशन आ जाती है तो उस टाइम पे प्लेन्स में जो बैंक, रिवर बैंक होते हैं, नदियों के किनारे होते हैं, वो भी नदियों के साथ ही चले जाते हैं जैसे ही बहाव बढ़ जाता है नदी का, तो वहाँ पर भी कभी कभी erosion देखने को मिल जाता है। तो erosion भी होगा, लेकिन प्लेन्स में अगर आप देखेंगे तो Deposition भी करती रहती है नदी। तो जहाँ पर erosion और Deposition दोनों होगा, यानी कि जब पौड़ा अवस्था में नदी होगी तो वहाँ पर erosion Deposition दोनों होगा, तो वहाँ पर मिएंडर्स देखने को मिलेंगे, या आप कह सकते हैं रिवर बैंक के पास ही डिपो erosion होता है, ठीक है। जो नदी के ठीक बगल का हिस्सा होगा जिसको कि रिवर बैंक कहते हैं, नदी का किनारा, वहाँ पर अक्सर जो है वो नदी फिर जैसे ही उफान में आई, जैसे ही नदी का वेग बढ़ा, वेलोसिटी बढ़ी, तो वो उसको अपने साथ ही ले उठा के ले जा लेगी उस पार्ट को, तो वहाँ पर erosion भी होगा। और बाद में जब कम हो जाएगी तो फिर से वहाँ पर Deposition कर देगी। तो erosion Deposition जो रास्ते में होता है उसको, उसमें आपको देखने को मिलेंगे मिएंडर्स, ऑक्सबो और लेक्स। और फाइनली जब एरिया में Deposition कर देगी, यानी कि जैसे माउंटेन्स से सेडिमेंट्स को, पेबल्स को, स्टोन्स को लेते आ रही है, फाइनली सेटल करते जाएगी, एक जगह डिपॉजिट करते जाएगी, करते जाएगी, and over a period of time, over a period of time means कोई शॉर्ट पीरियड की बात नहीं कर रहा हूँ, मिलियंस ऑफ ईयर बाद वो जो सेडिमेंट्स हैं वो इकट्ठा होते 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 प्लेन्स का फॉर्मेशन कर देगी। तो प्लेन्स भी फैन शेप्ड प्लेन्स देखने को मिलेंगे, flood planes देखने को मिलेंगे, delta हमें देखने को मिलेगा और natural levees फॉर्मेशन हमें देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने कवर करनी है, ठीक है। V-shape Valley से लेके natural levees तक इस पूरी वीडियो में कवर करेंगे। सो मेक श्योर वीडियो को अच्छे तरीके से देखना, और आपको अभी की चीज़ जो मैंने अभी समझाई वो आपको क्लियर I हो तो एक बार थोड़ा इसको मिनिमाइज करके वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है, अगर चाहें तो आप। तो आप चलते हैं थोड़ा बहुत हम देखने के लिए इस पार्ट में, ठीक है। यहाँ पर कुछ बिगड़ गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं माउंटेन्स, थोड़ा मैं कलर चेंज कर देता हूँ इसमें, हम्म, तो देखो दोस्तों, ये जो है हमारा माउंटेन्स है, माउंटेन्स में क्या होगा, erosion होगा। इनमें क्या होगा, erosion की प्रक्रिया होगी और erosion के कारण यहाँ पर कुछ लैंडफॉर्म्स बनेंगे। फिर ये माउंटेन्स से स्लोप्स धीरे धीरे नीचे आ रहा है, यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, जैसे oxbow lakes वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। मिएंडर, जो रास्ता इस तरीके से बदलती है नदी, एक जिगजैग मोशन में चलती है, वो मिएंडर्स के कारण होगा, वो भी हम देखेंगे। और फाइनली हम delta का फॉर्मेशन इसमें देखेंगे, लीवी फॉर्मेशन इसमें देखेंगे। ट्रिब्यूटरी क्या होती हैं दोस्तों, ट्रिब्यूटरी मीन्स जैसे ये मेन river है, ये इस पहाड़ से आ रही है, और छोटी छोटी जो सहायक नदियाँ कहते हैं जो कि मिक्स हो जाती हैं नदियों में, उनको कहते हैं ट्रिब्यूटरीज। तो ट्रिब्यूटरीज आपको समझ में आ गया। तो ये सारी चीज़ें अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों, एक चीज़ का वेरिएशन है यहाँ पर। किसका वेरिएशन है? अगर माउंटेन्स में देखेंगे तो हाइट बहुत ज़्यादा है, धीरे धीरे जैसे नदी नीचे नीचे आ रही है तो आप देख सकते हैं जो सी लेवल से जो है हाइट वो धीरे धीरे डिक्रीज होती जा रही है। जैसे इधर को माउंटेन से प्लेन्स की ओर को आएंगे तो हाइट क्योंकि डिक्रीज होती जाएगी, तो इसके कारण जो है अलग अलग फिनोमेना ऑफ Deposition यहाँ पर देखने को मिलेगा। और फाइनली ये समुद्र है, सी है, तो इसमें मिलने से पहले यहाँ पर ये delta का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखेंगे। इधर पर से आपका Deposition स्टार्ट देखने को मिल जाएगा। और ये पहाड़ वाला जितना रीजन है यहाँ पर erosion की प्रक्रिया से लैंडफॉर्म्स फॉर्मेशन होंगे, जितनी भी लैंड फॉर्म्स होंगे वो erosion के कारण होंगे, और इधर पर जो होंगे वो Deposition के कारण होंगे प्लेन एरिया में, ठीक है। तो देख लेते हैं आराम से। अब इतना कंसेप्ट जो था दोस्तों वो बहुत ज़रूरी था, क्योंकि और चीज़ें पढ़ना इतना ज़रूरी नहीं है। जो वो कंसेप्ट है वो मेन चीज़ वहीं पर ही क्लियर हो गया। अब मैं आपको टर्मिनोलॉजी समझ से आते जाऊँगा, आपको एकदम क्लियर होते जाएगा। तो सबसे पहला जो कंसेप्ट था V shaped valley. V shaped valley किस रीजन में देखने को मिलेगी? माउंटेन्स में देखने को मिलेगी। माउंटेन्स में देखने को मिल रही है तो V-shape Valley का कारण क्या होगा? Erosion, erosion के कारण होगी। अब देखो, river flows with a greater velocity in mountains, जैसे कि मैंने आपको बता दिया माउंटेन्स में क्योंकि ढलानें होंगी, स्लोप्स होंगी, river ज़्यादा वेलोसिटी से चलेगी। Fragment of rocks also flows with the with along the river. मैंने क्या बताया था कि सॉफ्ट रॉक हार्ड रॉक होंगी, सॉफ्ट रॉक तो बिल्कुल आसानी से नदियों के साथ चले जाएंगी, and over a period of time hard rocks भी चले जाएंगे। तो नदियाँ ग्रेटर वेलोसिटी से बह रही हैं, उनके साथ में रॉक्स भी आ रही हैं। अब थर्ड क्या है, down cutting of mountain give rise to the deep valley with steep slides called as the V shaped valley. अब जो है नदियाँ जो है इनका कटिंग करना शुरू कर देंगे, जो ये इधर चट्टाने हैं इनको काटना शुरू कर देंगे। आपने देखा होगा खास करके पहाड़ी रीजनों में, अगर आप उत्तराखंड से रिलेट करते हैं तो आपने देखा होगा यहाँ पर तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो नदी के किनारे होते हैं वहाँ पर लैंडस्लाइड बहुत खास कर देखी जाती है, यानी कि नदियाँ जो है वो काट देती हैं और ये ऊपर का पूरा हिस्सा धीरे धीरे नीचे आने लग जाता है, ठीक है। ऐसे ही इधर साइड भी काट देगी, धीरे धीरे ये वाला हिस्सा भी नीचे आने लग जाएगा। तो ऐसे ही लैंडस्लाइड कंटिन्यूसली होते रहती है नदियों के आसपास, और इसके कारण फाइनली जो पहाड़ होते हैं वो इस तरीके से वी शेप धारण कर लेते हैं, ठीक है। इस तरीके का शेप एकदम वी, एकदम झुका हुआ, क्योंकि लगातार नदी तोड़ते गई तोड़ते गई, उसको अपने साथ मिलाते गई, जैसे ही नदी का बहाव बढ़ा अपने साथ मिला देती है, ठीक है।
तो बरसात के मौसम में खास कर ही होता है। तो फाइनली एक वी शेप मिल जाता है नदी के किनारे पे, ये इस तरीके के वी शेप के पहाड़ आपको देखने को मिल जाएंगे, वी शेप के वैलीज आपको, सॉरी पहाड़ नहीं वैलीज जिसको घाटी कहा जाता है, वी शेप की घाटी आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये अब डीप एंड नैरो वैली, जो एक बहुत ही गहरी और एकदम पतली वैली होगी with steep sides is called as the J O G O R G gorge. तो यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर ये बहुत गहरी है, ठीक है। जो ये वैली है, नीचे क्या है, ये वैली है, वैली यानी कि घाटी है। अब जो ये घाटी है वो बहुत डीप भी है और साथ ही साथ नैरो, एकदम पतली भी है। आप देखेंगे इतनी पतली सी घाटी है और बहुत डीप में है, यानी कि इतने नीचे पर है, गहराई भी इसकी ज़्यादा है और बहुत ही पतली भी है। तो इसको क्या कहते हैं, जी ओ आर जी, जॉर्ज कहते हैं, ठीक है। तो जॉर्ज क्या है, वी शेप्ड वैली है, जो ज़्यादा डीप या गहराई पे हो और पतली हो, उस टाइप की घाटी को हम क्या कहते हैं, जी ओ आर जी, जॉर्ज कहते हैं। फिर है जॉर्ज ऑफ रिवर या gorge of river Ulhas in Thane district, जैसे कि इसके एग्जाम्पल हैं। Gorge जो है एक रिवर उल्हास में बना हुआ है थाने महाराष्ट्र में, और नर्मदा रिवर में भी कुछ Gorge वैली है जिसका कि नाम है बेड़ा घाट, बेड़ा घाट, ठीक है। फिर there are many gorge in Himalayas, Himalayas में भी बहुत सारे Gorge हैं, ठीक है। जी ओ आर जी जॉर्ज पढ़ो या Gorge इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं, ठीक है। तो हिमालयन रीजन में भी बहुत ज़्यादा Gorge आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये चीज़ हो गई about V shaped valley. V shaped valley जान लिया, कहाँ देखने को मिलेगी, माउंटेन्स में। क्यों देखने को मिलेगी, because of erosion. और कैसा erosion, पहाड़ों का erosion होके वी शेप्ड बना देना, उसी को क्या कहते हैं, वी शेप्ड वैलीज कहते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट, waterfall. waterfall तो आप सभी ने देखा होगा, अगर आप पहाड़ी रीजन के हैं तो बहुत ही कॉमन सी चीज़ है waterfall को देखना यहाँ पर। और अगर आप प्लेन सी हैं तो भी आपने waterfall कभी ना कभी हिली एरियाज़ में आप घूमने गए होंगे तो आपने देखा होगा, जिसको कि झरना कहते हैं आम भाषा में, ठीक है। अब तो waterfall क्या होते हैं, इसके लिए मैंने आपको सबसे पहली चीज़ जो बताई थी, मैंने कहा था कि पहाड़्स में हार्ड रॉक और सॉफ्ट रॉक दोनों होंगे। सॉफ्ट रॉक एकदम से नदी में मिल जाएंगे, लेकिन हार्ड रॉक को ब्रेक करना बहुत ही टफ होगा, आसानी से नहीं टूटता है हार्ड रॉक। तो यदि कोई नदी है जो कि बह रही है, यानी कि फ्लो कर रही है, और एक हार्ड रॉक उसके नीचे बिछी हुई है, नदी किस पे, एक हार्ड रॉक पे चल रही है, सॉफ्ट रॉक पे चलती तो उसको तोड़ देती उस रॉक्स को और अंदर की ओर को चली जाती। बट यदि हार्ड रॉक पे कोई नदी है तो वो उसको तोड़ नहीं पाएगी आसानी से, बहुत ही अगर ज़्यादा हार्ड रॉक है तो नदी क्या करेगी, इस तरीके का एक स्लाइड उसमें आ जाएगा, एकदम से उसको तो, तोड़ेगी नहीं और उससे नीचे को चली जाएगी, ठीक है। तो इसको इरोड किए बिना अपना खुद नदी जो है अपना रास्ता सीधा नीचे की ओर को डाल देगी और इसी से फॉर्मेशन होगा waterfall का, ठीक है, झरने का। अगर आप देखेंगे तो जहाँ भी पर भी आपको झरना देखने को मिलता है दोस्तों, इसका मतलब है कि उस वाले जो एरिया है वो पूरा किससे बना हुआ है, हार्ड रॉक से बना हुआ है, जिसको कि नदी तोड़ नहीं पा रही है और मजबूरन नदी को जो है खुद को ही उछाल के नीचे जाना पड़ रहा है, because उसको तोड़ तो सकती नहीं कि उसको भी अपने साथ ही ले जाए, नहीं, उसके उससे नीचे जाना पड़ेगा क्योंकि रॉक बहुत ही हार्ड है। तो देखो यहाँ पर बहुत हार्ड रॉक और सॉफ्ट रॉक दोनों पाया जाता है, हमने देखा। Soft rock have lesser resistance और इरोड फास्टर, हार्ड रॉक का हायर रेजिस्टेंस होगा, नॉट इरोड इजीली, हमने डिस्कस कर लिया ये। और river have to fall with a greater speed from the cliff. अगर क्लिफ में जो हार्ड रॉक होगा, मान लो ये क्लिफ है ना, ये इसमें यहाँ पर इसके नीचे हार्ड रॉक होगा ज़रूर, और इसी के चलते नदी को नीचे गिरना पड़ रहा है, यानी कि फॉल करना पड़ रहा है खुद का। और यहीं पर ही आपका इसी फॉल को क्या कहते हैं, जब रिवर फॉल कर जाएगी क्योंकि वो हार्ड रॉक को तोड़ नहीं सकती, तो इससे जो स्ट्रक्चर फॉर्म होगा उसको क्या कहते हैं, waterfall कहते हैं। और waterfall का बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है नाइग्रा फॉल। आप याद रखना, ये यहाँ पर से आपका waterfall तो पूछेगा नहीं एग्जाम में, ये पूछेगा कि नाइग्रा फॉल कहाँ पर स्थित है। तो नाइग्रा फॉल कहाँ पर स्थित है दोस्तों, Niagara Fall is situated in Niagara river in North America. North America में नाइग्रा रिवर में नाइग्रा फॉल स्थित है, ठीक है। तो ये याद रखना, नाइग्रा फॉल नाइग्रा रिवर में, कहाँ, नॉर्थ अमेरिका में। अब तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट। नेक्स्ट है potholes. potholes मैंने क्या कहा था, कौन से रीजन में देखने को मिलेंगे, माउंटेन रीजन्स में। और माउंटेन रीजन्स में तो किसके कारण potholes फॉर्मेशन होंगे, erosion के कारण। अब किस टाइप का erosion होता है देखो, areas which are having the hard rock. Hard rock जैसे ही हमने सुन लिया कि हार्ड रॉक है, हार्ड रॉक है तो उसको तोड़ना इतना आसान नहीं होता है नदी के लिए, ठीक है, आसानी से नहीं टूटता है। लेकिन अगर लंबे समय तक नदी का एक्शन रहे उसमें तो थोड़ा बहुत उसको तोड़ देती है। तो ऐसे ही sometime stone carried along with the river due to impact of water. मान लो वाटर लगातार, जैसे ये ये आपको यहाँ पर फोटो दिखाई है, ये होते हैं दोस्तों potholes. ये छोटे छोटे जो हार्ड रॉक्स में छोटे छोटे होल्स बने होते हैं because of continuous action of river. River लगातार इसमें स्ट्राइक कर रही है, तो मान लो इस पॉइंट में लगातार स्ट्राइक करी नदी ने तो थोड़ा बहुत इतने पार्ट को तोड़ देगी, ऐसे छोटे छोटे इस पार्ट को तोड़ देगी और इस पार्ट को अपने साथ बहा के ले जाएगी। तो यहाँ पर एक होल्स क्रिएटेड हो जाते हैं, तो इन्हीं को कहते हैं potholes, ठीक है। आपने देखा होगा कई बार पत्थर पत्थर होते हैं जो हार्ड पत्थर होते हैं नदी के किनारे पे, उनमें आपको खासकर ये potholes देखने को मिलेंगे, क्योंकि नदी पूरा इसको तोड़ नहीं सकती है, लेकिन जब कंटिन्यू स्ट्राइक करती है एक ही जगह पर तो थोड़े बहुत इसके सेडिमेंट्स को अपने साथ तोड़ के ले जाती है और होल क्रिएट हो जाता है इनमें, इनको की कहा जाता है potholes कहा जाता है, ठीक है। अब ये potholes आपको हर एक रिवर में, ठीक है, किसी पर्टिकुलर नहीं बल्कि किसी पर्टिकुलर रिवर की बात नहीं, बल्कि हर एक रिवर में जितनी भी रिवर्स होती हैं दोस्तों उनमें आपको ज़रूर से potholes देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। अब चलते हैं, ये potholes हमने क्लियर क्लियर कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों फैन शेप्ड प्लेन्स की तरफ। तो क्या होते हैं फैन शेप्ड प्लेन्स? अब हम बात कर रहे हैं प्लेन्स कह रहे हैं, तो प्लेन्स मतलब कि ये माउंटेन वाला हिस्सा तो हमने कवर कर दिया, अब माउंटेन्स की बात ही नहीं हो रही है, यानी कि नदी अपनी युवावस्था से प्रौढ़ावस्था में आ चुकी है। जो यंग थी नदी बहुत ही वेलोसिटी से चल रही थी क्योंकि माउंटेन्स में स्लोप मिल रहा था, वो चीज़ खत्म हो चुकी है, अब आ चुकी है प्लेन्स में। तो प्लेन्स में दोस्तों यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, बेसिकली आपको कभी कभार आपको erosion देखने को मिलेगा, मैक्सिमम चांसेस होंगे कि Deposition देखने को मिले।
तो फैन शेप्ड प्लेन्स है ये, तो इसका मतलब अब ये पहाड़ों से तो हम आगे आ चुके हैं और यहाँ पर हमें erosion की बात नहीं करनी है, किसकी बात करनी है, Deposition की बात करनी है। Deposition की बात करते हैं। देखो, the tribute joining the main river deposit materials carried by them on the bank of the main river. The deposition creates fan like plains, they are also called as the fan shaped plain और alluvial plains. मैंने आपको पहले ही बता दिया था उस वाले स्ट्रक्चर में, जैसे कोई ये नदी बह रही है जो कि पूरे हिल्स से आई है और कोई छोटी मोटी नदी इसको कहीं रास्ते में मिल जाती है, या जैसे यहाँ से आई और ये एक छोटी नदी यहाँ पर मिल गई, तो दीज जो ये नदियाँ आ रही हैं और मेन रिवर में मिल जा रही है, इनको ही क्या कहते हैं, ट्रिब्यूटरीज कहते हैं, यानी कि सहायक नदी कहते हैं हिंदी में, ठीक है। अब जब ये देखो, अब यहाँ पर देखो ये मेन रिवर है, जो बीच में आपको ये ब्लू कलर की स्ट्रीम दिख रही है, ये क्या है, मेन रिवर है। और यहाँ पर से मान लीजिए इस वाले पहाड़ से इस तरीके से छोटी छोटी रिवर्स आ रही हैं ये, और इस वाले यहाँ से भी आई ये, ये इसको ज्वाइन कर दिया इन्होंने, ठीक है। अब यहाँ पर जहाँ पर इसको ज्वाइन किया, ठीक है, जहाँ पर ज्वाइन किया नदी को, ठीक है, जहाँ पर जो ट्रिब्यूटरीज हैं यानी कि जो सहायक नदी हैं उन्होंने मेन रिवर को ज्वाइन किया, वहाँ पर ये कुछ ना कुछ मटेरियल डिपॉजिट कर देती हैं, ठीक है, क्योंकि जो ये सहायक नदी होगी ये भी तो अपने साथ कुछ ना कुछ मटेरियल इरोज करके इरोड करके लाई होगी पहाड़ से, तो वो फाइनली इसमें जुड़ने से पहले थोड़ा बहुत मटेरियल यहाँ पर किनारे किनारे पे जो है वो क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं, और इसी से फैन लाइक प्लेन्स क्रिएट होते हैं। These are also called fan like plain और alluvial plains. इसको ही क्या कहते हैं, एल्यूवियल फैंस या alluvial plains भी इसको कहा जाता है, क्योंकि देखो जैसे ये सहायक नदी आई, एक सहायक नदी ये आई, एक सहायक नदी ये आई, एक सहायक नदी ये, एक सहायक नदी ये, तो यहाँ पर ये बीच बीच में इन्होंने ये छोड़ दिया, तो एक फैन जैसा, एक पंखे जैसा आकार, छोटे छोटे फैन में जैसे फैन होता है, जैसे उसमें छोटे छोटे क्या होते हैं जो पार्ट्स होते हैं उसकी तरीके से जो विंग्स होते हैं, इस तरीके के wings like structure, wings like planes को ये बीच बीच में छोड़ दी जा रही है। यहाँ बीच में नदी बह रही है, ये मान लो नदी बह रही है, यहाँ पर से भी एक दूसरी नदी बह रही है, ये मेन रिवर, यही तो दिक्कत है इसमें, ये यहाँ पर से भी नदी बह रही है मान लो, ये यहाँ पर से भी नदी बह रही है, बीच में मेन रिवर है ये, तो यहाँ पर एक नदी यहाँ पर से बह रही है, एक ट्रिब्यूटरी यहाँ से बह रही है, तो यहाँ पर ये बीच में जो है, जो ये बीच वाला रीजन है जिसको कि मैं अलग कलर से दिखाऊंगा, ब्राउन कलर से दिखा देता हूँ, तो ये जो बीच वाला रीजन है ये ब्राउन कलर से कुछ नहीं हो सकता इस वाले में। चलो यही दिक्कत होती है दोस्तों, फ़ोन में कंप्यूटर सही नहीं चल रहा है तो यही सारी दिक्कत होती है। तो ऐसे ही जो ये बीच में मैंने जो आपको दिखाया है, ये जैसे दो ट्रिब्यूटरीज के बीच में जो जगह छूट जाएगी वो एक पंखे के विंग्स का जैसा स्ट्रक्चर बना देगा, तो इसीलिए इसको फैन शेप्ड प्लेन्स कहा जाता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट स्लाइड है flood planes. Flood planes जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि flood planes, flood means बाढ़, बाढ़ से बनने वाला प्लेन्स। ये क्या होगा देखो, व्हेन ड्यूरिंग द फ्लड, अब ये प्लेन्स है तो ये किस वजह से फॉर्मेशन होगा, Deposition के कारण। अब देखते जाओ, when during the floods the river water overflows to and its bank spread around the areas, ठीक है। जब वो होता है क्या, फ्लड, बाढ़ आती है तो पानी जो है वो अपने चैनल में या अपने बैंक में नहीं रहता है, वो अपने बैंक से दूर को आ जाता है, ठीक है, अपना बैंक को बढ़ा देता है, ठीक है। यानी कि जो नदी है वो अपने किनारों पर भी तो आना शुरू कर देती है। बाढ़ आना मतलब क्या है कि नदी जो है अपना रास्ता पूरा फैला देगी खुद को, ठीक है, रिहायशी इलाकों में आ जाएगी या अपना जितना उसका मेन बेल्ट है उस बेल्ट से अपनी बाहर आ जाएगी, तो उसको ही कहते हैं क्या, ओवरफ्लो ऑफ वाटर कहते हैं, जिसको कि फ्लड कहते हैं हम। तो इसमें ही जो अब देखो जैसे ये नदी आ रही है, अब अचानक से नदी का वो बढ़ गया तो बाढ़ आ गई तो ये पूरा फैल जाएगी। अब फैल गई है, यहाँ तक फैल गई मानो, खासकर ये कब देखने को मिलेगा आपको, रेनी सीजन्स में। बाढ़ आपको जब बारिश आती है तो उस टाइम पे ही देखने को मिलती है। अब इतना ये फैल गया, अब अपने साथ तो नदी क्या लेके आएगी, इरोडेड मटेरियल्स लेके आ रही है। अब धीरे धीरे तो इरोडेड मटेरियल्स भी यहाँ पर इकट्ठा होते गया, इसके ऊपर नीचे इरोडेड मटेरियल्स और ऊपर क्या, ऊपर रिवर फ्लो कर रही है लगातार, ठीक है। अब एक टाइम ऐसा आएगा जब ये जो बारिश हो रही है वो क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। बंद हो जाएगी तो वापस जो नदी है जो यहाँ तक बह रही थी अब फिर से अपनी बैंक में या अपनी बेल्ट में बहना शुरू कर देगी। अब अपनी बेल्ट में बहना शुरू कर देगी, लेकिन जो इरोडेड मटेरियल्स जो इसके नीचे था बरसात के मौसम में, उसको ये ऊपर ही छोड़ देगी, ठीक है। तो इससे जो प्लेन्स पैदा होते हैं, जो ये इरोडेड मटेरियल्स यहाँ रह गए क्योंकि ओवरफ्लो के कारण, तो उसको ही क्या कहा जाता है, flood planes कहा जाता है। अब इसमें silt carried by the water gets deposit in the those areas which created on the bank, वही मैंने बता दिया जो आपको कि जब नदी बाहर को जाएगी तो उसमें जो भी डिपॉजिटेड मटेरियल होगा उसको भी बाहर को ही छोड़ देगी, बाहर को अपने साथ ले जाएगी उस टाइम पे। लेकिन जब फ्लड बंद हो जाएगा तो फ्लड बंद हो गया, वापस अपनी बेल्ट में आ गई, लेकिन जो चीज़ें बाहर छोड़ दी वो छोड़ दी, तो उसी को हम flood planes कहते हैं। And these plains are called flood plains. और ये गैंगेटिक प्लेन्स इसका एग्जाम्पल है, और these are very fertile, ठीक है, बहुत फर्टाइल रहते हैं ये flood planes, ठीक है। और flood planes का एकदम से भरोसा नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि एक टाइम पे flood planes जहाँ पर क्रिएट हुए हैं that means कि रिवर जो है किस कभी ना कभी वहाँ पर पहुँची है। फ्लड जब आया यानी कि बाढ़ जब आई तो रिवर ने अपना एरिया को वहाँ तक, अपनी बेल्ट को वहाँ तक फैलाया है। तो ये प्लेन्स जो है वो हमेशा क्या रहते हैं, डेंजर जोन में रहते हैं। कभी भी दोबारा फ्लड आ गया तो उस एरिया तक तो नदी जाएगी ही जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया flood plains and mostly they are fertile lands, क्योंकि मिनरल्स मिलते रहते हैं, जो असली असली मिनरल्स होते हैं जो वाटर के साथ आते हैं वो इनको मिलते रहते हैं। अब देखते हैं natural levees के बारे में। natural levees क्या होते हैं दोस्तों, when river is over flooded its water crosses its bank and the pebbles and stone carried by the rivers get deposit in the near bank. अब जब वाटर में फ्लडेड हो जाती है, यानी कि दोबारा से मान लो बाढ़ आ गई वाटर में, तो वाटर अपने बैंक से क्या काम है, बाहर चले जाएगी, अपनी बेल्ट जो एक बेल्ट एक पर्टिकुलर रास्ता, जैसे ये है, ये पर्टिकुलर रास्ता अपना रखा है, लेकिन फ्लड के टाइम में यहाँ से बाहर को चले जाएगी, इस तरीके से बाहर को चले गई, बाहर को चले गई तो अपने साथ में मटेरियल्स भी ले गई। अगर छोटे छोटे मटेरियल्स यहाँ पर इकट्ठा हो जाएंगे, जो ये छोटे मटेरियल्स जो मैं डॉट डॉट से दिखा रहा हूँ, जो ये छोटे मटेरियल्स यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं डॉट डॉट से, इनको हम क्या कहते हैं, flood planes कहते हैं, क्योंकि फिर जैसे ही रिवर वापस जाएगी तो ये मटेरियल यहीं रह जाएंगे, इनको क्या कहते हैं, flood planes. अब जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं उनको भी कभी कभार जो है नदी बाहर की ओर को ले जाती है और वो इस तरीके से जमा हो जाते हैं। जो ये flood planes के ठीक ख़त्म होने के बाद यहाँ पर इस तरीके से जमा हो जाते हैं। तो एक नेचुरल डैम या आप कह सकते हैं एक नेचुरल जो कि पानी को रोकने वाली चीज़ जो है यहाँ पर डिपॉजिट हो जाती है और इन्हीं को क्या कहते हैं, पेबल्स कहते हैं, मतलब लीवीज कहते हैं, natural levees कहते हैं, क्योंकि प्राकृतिक है ये, किसी ने फॉर्म नहीं किया है। तो जैसे कि आपको इस स्ट्रक्चर में दिख रहा होगा, यहाँ पर ये उठा हुआ पार्ट दिख रहा है ये, और इसके कारण जो पानी है वो इससे ऊपर नहीं आ पा रहा है। और ये किसने बनाए, ये नदी ने ही बनाए। कब बनाए, जब फ्लड आया तो उसके कारण जो बड़े बड़े पेबल्स और बड़े बड़े स्टोन्स थे उनको नदी ने खुद ही किनारे पे पहुंचा दिया, ठीक है, किनारे पे पहुंचा दिया। और जब वापस अपनी नदी स्थिति में चली गई, फिर वापस से बाढ़ आई, तो ये पेबल्स और स्टोन तो यहीं पर ही हैं, तो ये इसको अब आगे की इधर की ओर को, इधर की एरिया में फ्लो नहीं करने देंगे, कहीं ना कहीं इसको रोकने का काम करेंगे, एक नेचुरल एम्बार्कमेंट का काम करेंगे, एक डैम का काम करेंगे। तो इसी को कहते हैं क्या, natural levees कहते हैं, ठीक है। तो आप अगर आप पढ़ना चाहें तो ये पढ़ सकते हैं आप, मैंने ये पूरा का पूरा समझा दिया। अब जैसे कि इसका एग्जाम्पल है levee found on the bank of Mississippi. तो मिसिसिपी नदी में बहुत सारे लिवीज आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ southern bank of river Ganga, ठीक है, साउथर्न गंगा के साउथर्न बैंक में जो है इस टाइप के लिवी बहुत सारे बने हुए हैं। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो ही नदियों में ये होंगे, सब नदियों में जितनी भी रिवर्स हैं उनमें लिवी भी फॉर्मेशन होगा, oxbow lakes, सब चीज़ें फॉर्मेशन होंगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम एग्जाम्पल देख रहे हैं तो खाली दो एग्जाम्पल मैंने बता दिया, आपको ये याद नहीं करना है, आपको याद रखना है कि मिसिसिपी कौन सी जगह पर है, ठीक है, और गंगा का, गंगा के बारे में, Ganga is important river, Indian geography में पूरा पढ़ेंगे हम इसको। फिर चलते हैं finally the formation of delta. Delta क्या होते हैं दोस्तों, इसको हम पढ़ते हैं। Term delta was coined by Herodotus, ठीक है। जो delta जो ये टर्म है ये किसके द्वारा डिफाइन किया गया था, हेरोडोटस के। और हेरोडोटस कौन है, फादर ऑफ हिस्ट्री। हिस्ट्री जब आप पढ़ेंगे तो उसमें पता चल जाएगा आपको। और इन्होंने सबसे पहले delta टर्म का यूज किया था आफ्टर ग्रीक लेटर delta. एक आपने लेटर अगर आपने फिजिक्स पढ़ा होगा तो delta, जिसमें कि हम केमिस्ट्री में इसको हीट को भी दिखाते हैं, ठीक है, हीट दिखाने के लिए delta का प्रयोग करते हैं, तो उसी लेटर से जो है ये delta वर्ड का वर्डिंग आई है। अब delta are formed at the mouth of the river where river started flowing into the ocean, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, जो delta है उसका फॉर्मेशन कहाँ पर होगा दोस्तों, उसका जो delta का फॉर्मेशन होगा वो होगा माउथ ऑफ रिवर में, यानी कि जो नदी है उसके माउथ में। अब माउथ ऑफ रिवर कहाँ पर होगा दोस्तों, जब पहाड़ से नदी निकली उसके बाद प्लेन्स में पहुंची और फाइनली जब समुद्र में मिलने वाली होगी तो इस वाले जो ये समुद्र में मिलने वाला जो रीजन होता है इसको ही क्या कहते हैं, माउथ ऑफ रिवर, ठीक है। जब वृद्धावस्था में समुद्र में मिलने वाली होगी तो उसी जगह पर जहाँ पर समुद्र में मिलती है उसको क्या कहते हैं, माउथ ऑफ रिवर कहते हैं।
अब देखो the deltas are formed in the mouth of river because all the deposition of sediment has been left at the mouth by the river before moving to sea. अब क्योंकि इसके बाद ये लास्ट स्टेज है नदी की, उसके बाद यहाँ पर मान लो समुद्र है, समुद्र में इसको मिलना है, तो समुद्र में मिलने से पहले जितने भी सेडिमेंट्स, जितने भी रॉक्स, जितने भी पेबल्स, जितने भी स्टोन्स, जो भी चीज़ नदी अपने साथ लेके आई है erosion के माध्यम से, उसको यहाँ पर फाइनली डिपॉजिट कर देती है, ठीक है। यहाँ पर फाइनली डिपॉजिट कर देगी इस तरीके से, और ऐसे डिपॉजिट कर देगी। तो फाइनली जो ये Deposition होता है जो कि नदी और समुद्र के बीच में आपको देखने को मिलता है, जहाँ पर नदी मिलती है, माउथ ऑफ river होता है, उसके बीच में जो नदी Deposition करती है before meeting to the sea, इसको ही क्या कहते हैं, delta कहते हैं। नदी अपने साथ में नहीं ले जाएगी अब erosion मटेरियल, डिपॉजिट कर देगी फाइनली। अब these delta created abstraction for the rivers to flow into a single channel and split into the two branch and meet the sea. अब ये delta बीच में बन गया, जैसे ये नदी यहाँ पर से आ रही थी और इस तरीके से जा रही है, तो बीच में ये delta बन गया, यहाँ पर ये समुद्र है, मान लो ये सी है, और ये बीच में ये delta का फॉर्मेशन हो गया। तो अब जो ये नदी है इसको ऑब्स्टिकल ऑब्स्टिक कर लेगा, इसको मिलने नहीं देगा, तो इस वजह से कभी-कभी नदी का क्या होगा, डिफरेंट ऐसे चैनल्स में बढ़ जाएगी, और इन चैनल्स को क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं। अभी मैं दिखाऊंगा आपको। Largest delta of the world is Sundarban, जो सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा जो delta है उसको सुंदरबन delta है वो, जो कि साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक फैला हुआ है, ठीक है। अब मैं एक बार आपको delta को स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है delta, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ऊपर दिखाया है, ये क्या है, सी है, और ये यहाँ से ऊपर से क्या आ रही है, river आ रही है। मान लो this is the main river, ये है मेन river जो कि वृद्धावस्था में अपनी फाइनली, और दिस जो ये वाला हिस्सा है जहाँ पर ये समुद्र से मिल जाती है, इसको क्या कहते हैं, माउथ ऑफ river. ये पूरा का पूरा हिस्सा ऑलमोस्ट माउथ ऑफ river है, फाइनल स्टेज है क्योंकि ये नदी की, तो ये माउथ है नदी का। तो समुद्र में मिलने से पहले आप देखेंगे कि सारे जितने भी सेडिमेंट्स थे जो ये यहाँ पर ये छोड़े हैं, लैंड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ठीक है, मिट्टी जैसी जो दिख रही है, ये सब नदी ने छोड़ दिया। ये इरोडेड मटेरियल्स था जो कि नदी पहाड़ों से खींचते हुए लाई, फिर थोड़ा प्लेन्स में छोड़ा, और फाइनली जो है पूरा का पूरा यहाँ पर छोड़ देती है, उसके बाद समुद्र में मिल जाती है। तो ये इन्हीं को क्या कहते हैं दोस्तों, हम delta कहते हैं, जो ये छोड़ दिया। अब देखो delta जो है वो ऑब्स्ट्रिक्ट कर देंगे। अब देखो बहुत ज़्यादा delta जब इकट्ठा हो गया आफ्टर अ लॉन्ग टाइम बहुत सी लेवल से ऊंचा हो जाएगा, तो ये नदी को अच्छे से फ्लो नहीं करने देगा, तो नदी जो है वो कटने लग जाएगी इस तरीके से। देखो यहाँ पर से ऐसे ऐसे जहाँ पर भी फ्री स्पेस मिलेगा वहाँ से तो जाएगी नदी। तो एक ही river को तीन चार भागों में काट दिया, तो इनको क्या कहते हैं, इन चैनल्स को जो फाइनल चैनल्स बनते हैं, उसके बाद समुद्र में जो है ये नदी मिल जाएगी, इनको ही क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं। क्या कहते हैं इनको, डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं। तो यही है, और इसमें हमने ऑलमोस्ट सब चीज़ें कवर कर दी। अब इसमें दो चीज़ें दोस्तों रह गई जो कि लूसेंट बुक में आपको नहीं दी है, इतना सब तो आपको लूसेंट बुक में मिल जाएगा, जितनी भी चीज़ें थी इसमें कवर कर दी है। बाकी दो चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है मैं थोड़ा बहुत आपको समझा देता हूँ उसके बारे में।
तो इसके लिए हमें आना पड़ेगा इस वाले पार्ट में। इस वाले पार्ट में दोस्तों हमने क्या देखा, एक मिएंडर और oxbow lake, क्योंकि हमारे इससे पिछले हिस्से में हमने पढ़ा था कि ये erosion और deposition जहाँ पर साथ में होगा वहाँ पर मिएंडर oxbow lakes आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसको एक बार डिस्कस मैं आपको करवा देता हूँ। तो मिएंडर्स क्या होते हैं दोस्तों, जब जब नदी ऐसे जिगजैग मोशन में चलती है ना, ये इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाया ही गया है जहाँ पर मिएंडर का वो दे रखा है, जिगजैग मोशन में चल रही है इस तरीके से। अब जिगजैग मोशन में क्यों नदी चल रही होगी, क्योंकि इसलिए चल रही होगी क्योंकि नदी इस वाले पार्ट को, जो ये वाला पार्ट है बीच का इसका, इसको नहीं तोड़ पा रही है, नहीं तोड़ पा रही है तो अपना रास्ता इस तरीके से बना रही है। वैसे तो नदी का सीधा चलना चाहिए था, सीधा चलनी चाहिए थी ना नदी, जैसे ये ब्राउन लाइन मैंने डाल रखी है ऐसे चलनी चाहिए थी, लेकिन इसको नहीं तोड़ पा रही है तो जहाँ पर उसको फ्री स्पेस मिल रहा है तो उस हिसाब से जो है ऐसे मुड़ते हुए जा रही है। वैसे तो सीधा स्ट्रेट लाइन में जाना चाहिए था अगर तोड़ पाती तो, लेकिन नहीं तोड़ पा रही है। तो इसी के इसी चीज़ को क्या कहते हैं, मिएंडर कहते हैं। और oxbow lakes क्या होता है दोस्तों, oxbow lakes मान लीजिए नदी इस तरीके से चल रही है, ठीक है, इस तरीके से चल रही है, लेकिन जब नदी का वेग बढ़ जाता है, वेलोसिटी बढ़ जाती है, फ्लड आ गया या ओवरफ्लो हो गया, तो नदी क्या करेगी, जो ये वाला पार्ट है इसमें ना जाके, क्योंकि नदी की टेंडेंसी तो सीधा जाने की होगी, जब तक उसको तोड़ नहीं पाएगी उस रॉक्स को तो तब तक सीधा नहीं जाएगी, बट फाइनली जब सक्सेसफुल हो जाएगी तो यहाँ पर इतना ना जाके इस वाले रीजन को तोड़ दिया तो यहाँ पर इसे मुड़ गई। पहले यहाँ तक जा रही थी, ठीक है, इनिशियली इधर तक जा रही थी नदी, इस तरीके से जा रही थी, लेकिन ये वाले रीजन को तोड़ दिया अब नदी ने तो इस तरीके से अब जा रही है, ठीक है, यानी कि अपना रास्ता शॉर्ट कर दिया नदी ने उस रॉक को तोड़ के या उस मिट्टी को हटा के वहाँ से। तो जो ये अब ये वाटर रह गया या एक प्रकार की लेक फॉर्मेशन हो जाएगी, वहाँ पर एक प्रकार का पानी छूट जाएगा जो कि अब नदी से सट गया है, नदी से सट गया है, मतलब नदी से जो साइड हो चुका है, अब नदी का पार्ट नहीं है क्योंकि नदी ने अपना रास्ता बदल दिया और वहाँ पर वो पानी छूट गया। पहले कभी नदी वहाँ से उस रास्ते से जाती थी, बट अब नदी ने कोई दूसरे जो चट्टान है या दूसरी जो सॉइल है उसको तोड़ते हुए अपना रास्ता बदल दिया, लेकिन अब वो पानी वहाँ पर ही छूट गया। इनको ही क्या कहते हैं, ऑक्सबो कहते हैं या लेक्स कहते हैं, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं दोस्तों, इसमें हमने ऑलमोस्ट सब कुछ डिस्कस कर लिया है। Erosion में V shaped valley, gorge, potholes, waterfall, meander, oxbow lakes, fan shaped plains, flood plains, delta, natural levees, सब कुछ हमने यहाँ पर डिस्कस कर दिया है। एंड I hope दोस्तों कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। अब क्योंकि मैं मोबाइल के थ्रू समझा रहा हूँ दोस्तों, तो जैसे लैपटॉप से या कंप्यूटर से जिस तरीके से, क्योंकि उसमें तो जो है वो उस पेन का इस्तेमाल होता है, ठीक है, तो वैसा इसमें नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इसमें जब आपने देखा कि जब मैं फ़ैन प्लेन्स बना रहा था तो उस समय अपने आप ही डेटा पूरा का पूरा इरेज हो गया, अपने आप ही हट गया वो चीज़। तो कुछ लिमिटेशंस है मोबाइल फ़ोन्स की भी, बट लैपटॉप अभी सही नहीं है और इसी के चलते बीच में काफ़ी टाइम से वीडियो नहीं भी आ पाई। लेकिन अब जो है कंटिन्यूसली आएंगी, क्योंकि मैं मोबाइल से ही अब रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो कुछ लिमिटेशंस भी इसमें है, बट कंटिन्यूसली वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। और आई होप दोस्तों कि आपको ये पूरी चीज़ क्लियर हुई होगी। अगर पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हुआ है, चीज़ें आपको अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और कमेंट में बता सकते हैं कि वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों, ज़रूर कमेंट में बताना, ठीक है। और साथ ही आप इसको शेयर भी कर सकते हैं अपने अन्य मित्रों के साथ जो कर रहे हैं तैयारी, ठीक है। अब कुछ लोगों का आपका कमेंट आया था कि they are preparing for certain exams, जो कि अब होने वाला है दोस्तों। तो एग्ज़ाम में तो आपसे कंसेप्चुअल चीज़ें कम पूछ के फैक्चुअल चीज़ें ज़्यादा पूछता है। कंसेप्ट तो आपको आना चाहिए और उस कंसेप्ट के बेसिस पे आपके फैक्चुअल चीज़ें बनती हैं, ठीक है। तो फैक्चुअल चीज़ें आपकी ज़्यादा आनी चाहिए। तो अगर मैं बात करता हूँ हमारी, तो हमने फिजिकल Geography और वर्ल्ड Geography ऑलमोस्ट ये दोनों हम कंप्लीट करने वाले हैं। अभी फिजिकल Geography आप इसको कहें या वर्ल्ड Geography, तो इसके हमारे सिर्फ दो लेक्चर बचे हैं, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ हमारी इंडियन Geography बची है। तो इसके दो लेक्चर्स के बाद हमारी इंडियन Geography शुरू हो जाएगी। तो अगर आप लोग चाहते हैं दोस्तों कि हम वन लाइनर के फॉर्मेट में भी चीज़ों को पढ़ें, जिसमें कि हर एक पॉइंट हर एक लाइन इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है, और उसको अच्छी तरीके से आप जितना हमने अभी तक पढ़ा है उसको आप वन लाइनर में भी देख लें और जो फैक्चुअल डेटा पूछे जाते हैं वो भी आप याद करना चाहें, तो अगर आप चाहते हैं कि मैं वन लाइनर की कोई सीरीज़ लेके आऊँ Geography के ऊपर, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं जल्दी कोशिश करूँगा वन लाइनर सीरीज़ को भी स्टार्ट करने की दोस्तों, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। अब क्योंकि Lucent Geography का कोर्स ऑलमोस्ट पाँच छः वीडियोस के बाद ख़त्म हो जाएगा, तो हम एक और ल्यूसेंट का सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं जो कि होगी ल्यूसेंट की बायोलॉजी। तो जो भी लोग भी आप इंटरेस्टेड होंगे, मैं आपको बता दूं, आप सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, क्योंकि लगभग दो या ऑलमोस्ट एक या दो दिन बाद, ठीक है, या दो या तीन दिन बाद मान के चलिए, मैक्सिमम थ्री डेज़ के अंदर आपके पास एक मैराथन सेशन आएगा, ठीक है। बायोलॉजी को ऐसे छोटे छोटे पार्ट में नहीं तोड़ेंगे हम, एक डेढ़ एक डेढ़ घंटे की वीडियो को एक साथ में डालूंगा, तो एक मैराथन सेशन आपके लिए आएगा ल्यूसेंट बायोलॉजी से। तो आपने सब्सक्राइब किया होगा तो आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ है, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं जो लोग इंटरेस्टेड हैं बायोलॉजी की वीडियो देखना, ओके। और धीरे धीरे इकोनॉमिक्स का भी शुरू करेंगे, ठीक है। तो पूरी ल्यूसेंट को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं and. Thank you guys, thank you for watching the video. Meet you in next lecture. Till then आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए, ठीक है, और आराम से रहिए, ठीक है। Thank you, good bye.